जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YOUTUBE चैनल पर। दोस्तों, अगर आप विदेश में जाना चाहते हैं, आप अपना visa लगाना चाहते हैं, या आप किसी के ब्याह पे अपना visa लगाना चाहते हैं, या किसी कस्टमर का visa लगाना चाहते हैं दोस्तों, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसे आपको पता होगा, अलग-अलग देश के अलग-अलग रूल्स होते हैं, अलग-अलग गाइडेंस होती है, अलग-अलग रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में सभी की रिक्वायरमेंट एक ही होती है। हमें एक चीज़ जस्टिफाई करनी पड़ती है, हमारा रीज़न टू बिलीव कि हम वापस आएंगे, हम जो पर्पज़ के लिए जा रहे हैं उस पर्पज़ को प्रूफ करना होता है। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि आप अपनी Profile कैसे बना सकते हैं। आपको अपनी Profile काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनानी है ताकि आपके जो अप्रूवल के चांसेस हैं वो बढ़ जाएं और रिजेक्शन के चांसेस हैं वो बहुत ही कम हो जाए। एक एक बारीकी को हम बताएंगे कि दोस्तों आप अपनी Profile खुद कैसे बनाएं। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप किसी एजेंट के पास ना जाइए, लेकिन आपको एजेंट की हेल्प लेनी है तो आप ले सकते हैं, लेकिन आपको जो अपनी Profile है वो खुद बनानी है ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए और आपको जेन्युइन, जेन्युइनिटी आ जाए वहाँ पर कि मेरी ये Profile है और आपके visa के चांसेस हैं वो बढ़ जाए। तो देर ना करते हुए चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Profile for immigration visa. तो दोस्तों सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि कितने तरह के visa हैं वो जो कि आपको मिल सकते हैं। सबसे पहला और सबसे जो पॉपुलर visa है वो है tourist Visa, जिसे कि travel visa बोलते हैं, और बहुत सारे लोग यही visa लगाते हैं। दोस्तों इस वीज़े के अंदर आपकी Profile स्ट्रॉन्ग होना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद में study visa होता है। अगर आप हायर स्टडी के लिए बाहर जा रहे हैं तो आपकी Profile तो स्ट्रॉन्ग होनी ही चाहिए, साथ में आपके एप्लीकेंट गार्जियन जो आपको स्पॉन्सर कर रहे हैं उनकी Profile भी अच्छी होनी बहुत ज़रूरी है। इसके बाद में spousvisa या dependant visa, अगर आपके स्पाउस वहाँ पर गए हुए हैं तो आपको वो बुला सकते हैं, इसके अंदर भी आपकी Profile अच्छी होनी चाहिए। वर्क visa, एम्प्लॉयमेंट visa, अगर आप वहाँ पे काम करना चाहते हैं तब भी आपकी Profile अच्छी होनी चाहिए। child education visa, इसके बाद में businessvisa, और भी बहुत तरह के वीज़े होते हैं जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो डॉक्यूमेंट के बारे में हम बात करेंगे कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होते हैं। सबसे पहले तो आपकी इनकम का प्रूफ आपको बताना पड़ेगा कि आपकी इतनी इनकम है कि आप इस जो टूर को, इस आप इसको टूर को जो आप जा रहे हैं उसको आप जस्टिफाई कर सकते हैं, उसको आप वहन कर सकते हैं। इसके बाद में आपके बिजनेस या जॉब के प्रूफ है, यहाँ पे आप क्या काम करते हैं, आपकी प्रॉपर्टीज़ फंड क्या है आपके यहाँ पे, आपकी जो नेटवर्थ क्या है, आपके बैंकिंग क्या है, और भी कुछ तरह के डॉक्यूमेंट होते हैं, उन सभी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ITR की। ITR यानी दोस्तों income tax return. Income tax return हर साल एक भरा जाने वाला फॉर्म होता है जो कि हम गवर्नमेंट को बताते हैं कि हमारी इनकम इतनी है। ये बिगेस्ट, सबसे बड़ा valid legal government approved income का प्रूफ है। मतलब ये इनकम का प्रूफ है कि हमारी इनकम इतनी हो रही है। तो एक नॉर्मली हम कैसे पता कर सकते हैं कि इस व्यक्ति की इनकम कितनी हो रही है, तो ये ITR का जो फॉर्म होता है वो बताता है कि इस व्यक्ति की इस साल की इतनी इनकम है। तो अब ITR दोस्तों कई एम्बेसियां जो होती हैं दो साल की मांगती है, कई एम्बेसी तीन साल की मांगती हैं, लेकिन काफ़ी एम्बेसियां जो है वो एक साल से भी काम चला देती हैं। अब क्या है, ITR की जो डेट्स वगैरह होती हैं दोस्तों, अभी जो आपका लास्ट फाइनेंशियल ईयर खत्म हुआ है वो बीस इक्कीस खत्म हुआ है, मतलब इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को जो साल खत्म हुआ है उसको कि फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस बोलते हैं। उसकी जो लास्ट तारीख इकतीस दिसंबर थी।
लेकिन अभी भी आप अपनी रिटर्न है बीस इक्कीस की भर सकते हैं इकतीस मार्च 2022 तक, मतलब बीस इक्कीस की रिटर्न भी भर सकते हैं। और फाइनेंशियल ईयर जो इक्कीस बाईस अभी चल रहा है, जो इकतीस मार्च 2022 को ख़त्म हो जाएगा, उसकी रिटर्न भी आप इकतीस मार्च 2022 के बाद भर सकते हैं। मतलब अभी भी आप अपनी दो साल की इनकम टैक्स की रिटर्न है वो रेडी कर सकते हैं। आप कोशिश करिएगा दोस्तों कि इन रिटर्न्स के अंदर जितना ज़्यादा गैप हो उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। और टू ईयर के ITR can be ready if not filed earlier. अब अगर अभी तक आपने अपनी रिटर्न्स पिछली नहीं भरी है तो दो साल की ITR है अब भी आप है वो रेडी कर सकते हैं। ITR के अंदर क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया था कुछ कंट्रीज जो है तीन साल की रिटर्न मांगती है, जैसे कनाडा, यूके, यूएसए। फिर कुछ कंट्रियां दो साल से काम चला देती हैं, जैसे कि फ्रांस, इटली, और बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो कि एक साल की रिटर्न से भी काम चला देती हैं। साउथ कोरिया, मलेशिया, दुबई, इस तरह की जो कंट्रीज़ है वहाँ पे एक साल से भी काम चल जाता है। तो इसके अंदर आपको अपनी जेन्युइन इनकम दिखानी है, आपका जो काम कर रहे हो आप, आपकी जो जॉब है तो आपकी सैलरी आ रही है, आपका बिजनेस है तो आपकी जो सेल परचेज वगैरह की अमाउंट है, ट्रांजेक्शन है, सिर्फ वही यहाँ पर शो होनी है। कई बार क्या करते हैं लोग दोस्तों, बिना मतलब का लेन देन कर देते हैं, अच्छी प्रोफाइल बनाते हैं, तो वो कल को डाउट में ना आ जाए, इसलिए आपको अपनी IncomeTaxReturn के अंदर वही इनकम दिखानी है जो आपकी एक्चुअल हो रही है। Income should be justified, income को जस्टिफिकेशन भी देना वहाँ पे बहुत ही ज़रूरी है। दूसरा इसका कारण ITR मांगने का है, अगर मान लो एक आप अच्छी कंट्री में जाते हो, एक छोटा सा ट्रिप लगाते हो दस पंद्रह दिन का, कनाडा वगैरह का, ऑस्ट्रेलिया वगैरह का, तो इसमें क्या होता है दोस्तों, एक डेढ़ लाख रुपए तो आपका किराया लग जाता है आने का जाने का, डेढ़ दो लाख रुपए तक। फिर आप वहाँ पे होटल्स में रुकेंगे, खाएंगे पिएंगे, तो तीन चार लाख रुपए नॉर्मली आपके वहाँ पे लग जाते हैं। तो जो एम्बेसी है वो आपका देखना चाहती है कि क्या आप इतना खर्चा कर सकते हैं कि नहीं, क्या आप इनकी वर्थ है, क्या आप इनकी हैसियत है आपकी कि आप इतना खर्चा कर सकते हैं। तो इसलिए आपकी इनकम आपकी उसके अकॉर्डिंग ही होनी चाहिए कि जो वो जस्टिफाई कर दे कि ये खर्चा हम कर सकते हैं। आपकी जो ITR है वो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी दिखाए और आपका ग्रोथ दिखाए, मतलब हर साल आपकी ITR थोड़ी थोड़ी बढ़ के होनी चाहिए और प्रॉपर गैप के साथ में होनी चाहिए। और इसके बाद में दोस्तों प्रॉपर ITR भी आपको भरनी है। इसके ऊपर भी एक वीडियो हमने बना रखी है कि ITR बहुत तरह की होती है, ITR one two three four five six seven. तो जो ITR आपके ऊपर एप्लीकेबल होती है, आप किसी टैक्स कंसल्टेंट से, सीए से जब ITR भरवाएंगे तो वो आप, वो आपको गाइड कर देंगे कि कौन सी ITR आपके लिए एप्लीकेबल है। ITR एक सेल्फ डिक्लेरेशन होता है वैसे तो, कि हम खुद चल के बताते हैं गवर्नमेंट को कि हमारी इतनी इनकम हो रही है, तो उसके साथ में जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है वो आपको लगाने बहुत ज़रूरी हैं। इसके बाद में बात करते हैं एम्प्लॉयमेंट या ऑक्यूपेशन आपके जो डॉक्यूमेंट हैं। अगर आप काम करते हैं, जॉब करते हैं, जो कुछ भी करते हैं, अगर आप सैलरी एम्प्लॉयड हैं, अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं, तो दोस्तों हर साल आपको जो आपका एम्प्लॉयर है फॉर्म सिक्सटीन मिलता देते हैं। वो फॉर्म नंबर सोलह जो होता है उसके दो पार्ट होते हैं, part A and part B, दोनों आपको लेने हैं। इसके साथ में हर महीने आपको एक सैलरी स्लिप मिलती है, वो भी आपको लेटेस्ट वाली लेनी है।
No objection letter from employer, अगर आप मान लो घूमने जा रहे हो 10-15 दिनों के लिए, महीने के लिए, तो आपको जहाँ पे आप जॉब कर रहे हो उनसे एक लेटर मिलता है कि उसमें वो लिख के देते हैं कि to whom so it may concern कि ये व्यक्ति बाहर 15 दिन के लिए घूमने जा रहा है, मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, और वो वहाँ पे अपनी सील और स्टैंप लगा देते हैं, क्योंकि ये कारण है कि वो व्यक्ति वापस आएगा, वो घूम फिर के वापस आएगा। अगर आपका जॉब वगैरह आपकी पूरी हो चुकी है, आप रिटायर हो चुके हैं, तो रिटायरमेंट लेटर, पेंशन वगैरह आती है तो पेंशन लेटर, और गवर्नमेंट का या किसी भी आपके कंपनी का कोई कार्ड वगैरह आपके पास है, आईडी कार्ड वगैरह, तो वो भी आप लगाएं ताकि आपकी जो Profile है जॉब वाले केस में अच्छी हो जाए। अब बात करते हैं अगर आप बिजनेस एम्प्लॉयड हैं, अगर आप आपके अपना खुद का काम है, आप सेल करते हैं, सर्विस करते हैं, तो आपका दोस्तों कहीं ना कहीं बिजनेस रजिस्ट्रेशन आपको करवाना होगा। करवाने के लिए आपको उसकी काफ़ी तरह के बिजनेस रजिस्ट्रेशन आप करा सकते हैं। सबसे पहला तो होता है GST, goods and service tax के अंदर जीएसटी रजिस्ट्रेशन सिर्फ और सिर्फ immigration पर्पज़ के लिए आप ना करवाएं दोस्तों, क्योंकि जीएसटी रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद में आपको काफ़ी तरह के कंप्लायंस करने पड़ते हैं, रिटर्न भरनी पड़ती है। अगर आपकी सेल है जो 40 लाख तक है और सर्विस अगर 20 लाख तक क्रॉस नहीं हो रही है तो आपको जीएसटी की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा आप एमएसएमई के अंदर Udyam registration, business registration number, import export code, food licence, hallmark, shop act, ISO, trademark, private limited company और मतलब उस स्टेट के अंदर जो भी कोई एप्लीकेबल हो रहा है रजिस्ट्रेशन वो आप ले सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपका सिर्फ जीएसटी से ही आपका बिजनेस प्रूफ होगा, आप बिना जीएसटी के भी काफ़ी सारे रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं। इसके बाद में आप अपने फर्म की बिजनेस की जो है वो लेटर हेड बनाइए, उस पर आप अपना डिक्लेरेशन दीजिए, अपना विजिटिंग कार्ड साथ में लगाइए। अगर आपकी कोई वेबसाइट है तो वो भी आप वहाँ पे दिखाइए, ताकि आपको एम्बेसी को शो कर पाओ कि ये बंदा जो है बिल्कुल जेन्युइन है। अगर आप पार्टनरशिप कर रहे हो तो पार्टनरशिप डीड लगाओ, एमओ मेमोरेंडम ऑफ कंपनी है अगर आपकी तो MOA, memorandum of article of association of memorandum of association होते हैं वो लगाएं। और भी कोई डॉक्यूमेंट है जो आपके शो करते हैं कि आप बिजनेस कर रहे हैं तो वो भी आपको दिखाने वहाँ पर ज़रूरी हो जाते हैं। इसके बाद में अगर आप किसान हैं, अगर आप एक फार्मर हैं, तो काफ़ी सारे फार्मर लोग हैं जो अपना visa वगैरह लगाते हैं, तो आपको क्या करना है दोस्तों, सेल स्लिप्स देनी है। जो आप अपनी फसल बेचते हैं बाज़ार में जाकर के, तो आपको वहाँ पे मंडी के अंदर से एक पर्ची मिलती है, उसे कि फॉर्म जे बोलते हैं, जे फॉर्म, वो आपको लेना है साथ में। और इसके बाद में वो ज़मीन जहाँ पे आपने ये खेती की है वो आपकी ओनरशिप उसको दिखानी है। अगर आपकी खुद की है तो उसके डॉक्यूमेंट होते हैं, जमाबंदी या फ़र्द या कोई ऐसे तरह के डॉक्यूमेंट उसको बोलते हैं जो आपको लोकल तहसील से निकल जाते हैं, वो भी आपको लगाने हैं। अगर आपकी वो ज़मीन खुद की नहीं है और आप उसको वहाँ पे इसके ऊपर कमाई कर रहे हो, काम कर रहे हो, तो आपको लीज डीड लिखानी है, जिसे कि ठेकानामा बोलते हैं, वो भी लिखवाना है। अगर कोशिश करनी है दोस्तों आपकी जो प्रॉपर्टी है एक ही नाम से हो, जे फार्म भी एक ही नाम से कट रहे हो और बैंक के अंदर जो एंट्रीज आ रही है, आपका जो पैसा आएगा वो भी एक ही नाम से हो, तो बहुत ही बढ़िया Profile बन जाती है फार्मर के केस में। तो इन चीज़ों को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इसके बाद में अगर आपकी रेंटल इनकम आती है, अगर आप किसी को किराए पे कुछ मकान दुकान दे रखी है तो उसे रेंट एग्रीमेंट ज़रूर बनवाएं ताकि आपका शो हो जाए। ग्यारह महीने तक आपका अनरजिस्टर्ड चल जाता है। इंग्लिश के अंदर बनवाने हैं आपको जो भी डॉक्यूमेंट है दोस्तों, इंग्लिश में बनवाने हैं ताकि एम्बेसी को बाद में दिक्कत ना आए, आपको भी दिक्कत ना आए, बार बार आपको कन्वर्ट ना करने पड़े। रेंटल स्लिप होती है, हर महीने की स्लिप आप लगा सकते हैं। और कोशिश करना कि आपका जो भी रेंट है वो आपके बैंक अकाउंट में आए, उस रेंट को आप अपनी ITR में भी दिखा दें ताकि आपकी Profile है जो स्ट्रॉन्ग बन जाए। इसके बाद में जिस प्रॉपर्टी पे आपका रेंट आ रहा है वो रेंट के डॉक्यूमेंट भी आपको लगाने रहते हैं कि भाई आपकी इस प्रॉपर्टी से ये रेंट है वो आ रहा है। इसके बाद में तीसरी जो रिक्वायरमेंट, पहली मैंने आपको रिक्वायरमेंट बताई थी दोस्तों ITR की, दूसरी मैंने बताई थी आपकी जॉब की या बिजनेस की, और तीसरी मैं बताना चाहूँगा आपकी बैंकिंग की, क्योंकि बैंकिंग एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी Profile में। बैंकिंग का मतलब है कि कितना लेन देन आपका हो रहा है, आपके बैंक में कितना पैसा पड़ा है। तो नॉर्मल जो है दोस्तों छः महीने से लेकर के तीन महीने तक मतलब जो है Profile जो बैंक की आपकी स्टेटमेंट वगैरह है वो मांगी जाती है। ये एम्बेसी टू एम्बेसी डिपेंड करता है। और अगर आप बिजनेस चला रहे हैं तो आपको करंट अकाउंट भी आपका खुला लेना चाहिए ताकि ये प्रूफ हो सके कि आपकी बिजनेस की ट्रांजैक्शन बिजनेस में होती रहे। और जो आपका सेविंग अकाउंट है, सेविंग के दोस्तों नाम से ही पता लग जाता है कि ये सेविंग है। इसके अंदर आपके छोटे छोटे ऐसे अमाउंट आपने जमा करवाने हैं एक फ्रीक्वेंसी के बाद, जैसे पंद्रह दिनों के बाद, महीने के बाद, दस दिनों के बाद, तो वो अमाउंट आपका बढ़ता रहे। आज एक लाख रुपए था, आपने पच्चीस हज़ार जमा करवा दिए, सवा लाख हो गया, फिर पच्चीस हज़ार जमा करा दिए, फिर बीस हज़ार जमा करा दिए, फिर पचास हज़ार जमा करा दिए। मतलब इसके अंदर से निकले कम और जाए ज़्यादा, ताकि ज़्यादा ट्रांजैक्शन ना हो तो, तो सेविंग अकाउंट है। और बिजनेस के अंदर आपके पैसे आ रहे हैं, पैसे जा रहे हैं, उस तरह से आप वहाँ पे दिखा सकते हैं। आपके नाम से कोई एफडी वगैरह है, उस प्रूफ को भी आप लगा सकते हैं कि इस बंदे के पास में इतने लिक्विड फंड हैं कि ये अपना सर्वाइवल कर सकता है। और जो आपकी सिस्टमेटिक डिपॉजिट होनी चाहिए, सीक्वेंस से होनी चाहिए, एकदम बड़ी एंट्री नहीं करनी है। मैंने क्या देखा है दोस्तों, बहुत सारे लोग जैसे मान लो आपका visa लगाना है तो उसे दस दिन पहले पाँच लाख रुपए किसी रिश्तेदार से उधार लेंगे और जमा करवा देंगे, जी मेरी Profile तो अच्छी बन गई। ऐसे नहीं होना चाहिए। आपकी छः महीने के अंदर सारी की सारी एंट्रियाँ इस तरह से होनी चाहिए, सिस्टमेटिक ढंग से होनी चाहिए, ताकि उस एम्बेसी को, visa ऑफिसर को ये डाउट ना करना पड़े कि भाई आपकी जो ये पैसा जमा हो रहा है ये आपका है या किसी और का है। Original with stamp and sign. जो आपको bank statement लेनी है दोस्तों वो बैंक से जाकर लेनी है। काफ़ी सारे बैंकर बोलते हैं कि आप नेट बैंकिंग से डाउनलोड कर लीजिए, तो ऐसा नहीं करना है। अगर वहाँ से कर ली है फिर भी आपको बैंक की मोहर और उसके सिग्नेचर जो है मैनेजर के या कोई व्यक्ति है वहाँ के ज़रूर करवाने हैं, ताकि आपको जो है दोस्तों एम्बेसी के अंदर इसको जेन्युइननेस जो है उसमें प्रूफ ना, दिक्कत ना आए। कई बैंक वाले क्या होते हैं, बड़े बड़े पेज दे देते हैं, ये लंबे लंबे पेज होते हैं वो, जैसे कि H D F C bank का मैंने देखा है कई बार, तो वो आपने अवॉइड करने हैं, या तो उसको कटिंग करके ए फोर बना लेना है, या फिर आपको नेट बैंकिंग से डाउनलोड करके वहाँ पे साइन और स्टैंप है करवा लेना है। तो मतलब फिर से मैं बता रहा हूँ, आपकी जो बैंक की स्टेटमेंट है, एंट्रियाँ हैं, वो आपकी इनकम के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। मतलब जो आप काम आप दिखा रहे हो अपनी Profile में, वही आपको वहाँ पर शो करना है।
इनकम के बाद में, जॉब के बाद में, बैंकिंग के बाद में आपकी आती है वैल्यूशन या नेटवर्थ। वैल्यूशन या नेटवर्थ के अंदर क्या होता है दोस्तों, आपकी यहाँ पर प्रॉपर्टी वगैरह कितनी पड़ी है। अगर आप किसी दूसरे देश में जा रहे हो, घूमने जा रहे हो, कोई काम करने जा रहे हो, पढ़ने जा रहे हो, तो आप वापस आओगे या नहीं आओगे, यही मेन कारण है, यही मेन हमारा जो रीज़न होता है एम्बेसी को बताने का कि हम वापस आएंगे क्योंकि हमारी यहाँ पे प्रॉपर्टी पड़ी है, हमारी यहाँ पे सामान पड़ा है। तो property valuation of immovable property, immovable जैसे कि आपकी लैंड, बिल्डिंग, मकान, प्लाट, आपके कुछ भी दुकान पड़ी है दोस्तों, तो उसकी आपको यहाँ पे दिखानी पड़ती है कि आपकी कितनी प्रॉपर्टी आपके पास में यहाँ है। उसके बाद में एक सीए से भी नेटवर्थ सर्टिफिकेट बनता है, जिसे कि सीए रिपोर्ट बोलते हैं काफ़ी सारे एजेंट भाई। तो ये भी आपको देख लेना है कि आपकी सीए रिपोर्ट भी वो मांग रहे हैं नहीं मांग रहे हैं। तो कहने का मतलब वैल्यूएशन रिपोर्ट एक अलग चीज़ होती है जो कि वैल्यूअर निकाल के देते हैं, आर्किटेक्चर होते हैं, एक रजिस्टर्ड वैल्यूअर होते हैं, और इसके साथ में एक सीए रिपोर्ट और होती है। काफ़ी सारे एजेंट जो हैं ओनली सीए रिपोर्ट मांग लेते हैं, काफ़ी सारे जो एजेंट हैं वो दोनों चीज़ें मांगते हैं। तो आपको उनके अकॉर्डिंग ही चलना है या एम्बेसी के अकॉर्डिंग चलना है। एम्बेसी की रिक्वायरमेंट ओनली वैल्यूएशन रिपोर्ट है या ओनली सीए रिपोर्ट है या आपको दोनों चीज़ें चाहिए, तो उस हिसाब से आपको ये तैयार करवा लेना है। इसके अंदर आपकी लैंड, बिल्डिंग, आपकी प्रोविडेंट फंड, आपके बैंक का बैलेंस, आपकी एल आई सी की सरेंडर वैल्यू, आपके नाम से कोई व्हीकल है, गोल्ड ज्वेलरी है, कैश, बैंक बैलेंस है, मतलब जितनी भी तरह की आपकी प्रॉपर्टी है आपके नाम, आपके फैमिली में किसी के भी नाम है, वो सारी की सारी आपको यहाँ पे मिल जाती है। हमने बहुत सारी जो है क्लाइंट्स की बनाई है, बहुत सारे एजेंट के हम टच में रहते हैं, तो इन सभी डॉक्यूमेंट के बारे में थोड़ी सी क्लैरिटी हमारे को ज़्यादा है। इसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो आपका पासपोर्ट है। पासपोर्ट के बिना आप अपना visa नहीं लगा सकते हैं किसी कंट्री का। तो पासपोर्ट जो है आपका कम से कम छः महीने की वैलिडिटी उसमें पड़ी रहनी चाहिए। नॉर्मली जो आपका पासपोर्ट है वो दस साल के लिए बनता है, तो अगर आपका पासपोर्ट की वैलिडिटी छः महीने पड़ी है, कम से कम तीन महीने तो होनी ही चाहिए काफ़ी सारे केसेज में, तभी आपको वो visa देते हैं। अदरवाइज आपको अपना पासपोर्ट रिन्यू करवाना पड़ता है और कम से कम दो पेज तो वहाँ पर होने चाहिए ताकि आपका वो visa है वो दो पेजों पर आने का जाने का लग सके। इसके साथ में ही लेटर होता है दोस्तों, लेटर जो आपका बोलते हैं अपॉइंटमेंट लेटर होता है। जब भी आप किसी एम्बेसी में आप visa लगाते हैं तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है, तो वहाँ से आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिलता है। फिर आप एम्बेसी में जाते हैं अपने सारे डॉक्यूमेंट लेकर के, या आप मान लो ऑनलाइन भी लगवा रहे हैं तब भी आपको आपको पेमेंट करनी पड़ती है। वो पेमेंट लेटर जो होता है या कन्फर्मेशन लेटर होता है वो लेके आपको जाना पड़ता है। अगर मैं बात करूँ कनाडा के travel visa की या study visa की, तो आपको वीएफएस के अंदर आपकी अपॉइंटमेंट करवानी पड़ती है। वीएफएस एक थर्ड पार्टी एक कंपनी है जो कि आपके सारे डॉक्यूमेंट आप कनाडा एम्बेसी के बिहाफ पे इकट्ठे करती है और उनको प्रोसेस करवाने का काम करती है। तो वहाँ पर आपको अगर जाओगे तो आपको पेमेंट कंफर्मेशन लेटर है, अपॉइंटमेंट लेटर होता है, वो उसे लेकर जाना पड़ेगा, तभी आपकी वो आगे सुनवाई करेंगे।
इसके बाद में visa का फॉर्म भी भरना पड़ता है आपको, अगर आप खुद भर रहे हैं, अदरवाइज आप किसी एजेंट से भरवा रहे हैं तो उसके अंदर आपको कब जा रहे हो आप, कब वापस आओगे, आपकी पासपोर्ट की डिटेल क्या है, आप क्या क्यों जा रहे हो घूमने, कहाँ रुकोगे, क्या करोगे, आपकी पर्सनल डिटेल क्या है, ये सब चीज़ें है visa फॉर्म में भरनी पड़ती है। इसके बाद में फ़ोटोग्राफ भी आपको देनी पड़ती है पासपोर्ट साइज़ की। कई बार तो दो तीन मांग लेते हैं, कई बार ज़्यादा मांग लेते हैं, तो एक फ़ोटो एक्स्ट्रा लेके जाएँ आप जब भी जाएँ वहाँ पर। आपका बैकग्राउंड साफ होना चाहिए, प्लेन होना चाहिए, जो भी उनकी रिक्वायरमेंट है उनका साइज़ भी उनके अकॉर्डिंग होना चाहिए और अच्छी क्वालिटी के अंदर आपकी वो फोटो है होनी चाहिए। इसके बाद में कवरिंग लेटर होता है दोस्तों। कवरिंग लेटर का मतलब होता है इंट्रोडक्शन, आपका प्राइमा फेसी आप उनको बताते हो कि आपकी Profile क्या है, आपका पर्पज़ क्या है जाने का, आपका शॉर्ट एंड स्वीट होना चाहिए दोस्तों, ना तो ज़्यादा लंबा होना चाहिए ना ही ज़्यादा छोटा होना चाहिए। इसके अंदर भी आपकी सारी डिटेल आपको वहाँ पे देनी पड़ेगी कि सर मैं ये काम करता हूँ, मैं ऐसे ऐसे करके वहाँ पे जाना चाहता हूँ, इतनी तारीख को जाऊँगा, इतनी तारीख को वापस आ जाऊँगा, इन सभी चीज़ों का यहाँ पर आपको बताना पड़ता है। इसके बाद में ट्रैवल डॉक्यूमेंट भी आपको बताने पड़ते हैं। आइटनरी होती है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका डॉक्यूमेंट होता है। इसके अंदर आपकी रूपरेखा होती है कि आप कैसे कैसे कब जाएंगे, कहाँ रुकेंगे, कब वापस आएंगे। जैसे डे वाइज होता है, अगर आप सात दिन के लिए जा रहे हो तो मैं पहले दिन वहाँ पहुँच जाऊँगा, दूसरे दिन मैं ये करूँगा, तीसरे दिन मैं ये करूँगा, चौथे दिन मैं यहाँ इस होटल में रुकूंगा, पाँचवें दिन मैं ऐसे करूँगा और छठे दिन मैं अपने वापस एयरपोर्ट पर आ जाऊँगा और ये मेरी वापसी की टिकट है। रिटर्न टिकट दिखा देंगे, अगर आप होटल का वाउचर दिखा देंगे कि मैं यहाँ रुकूंगा, इस तारीख को जाऊँगा, ये ये करूँगा और इस तारीख को वापस आ जाऊँगा और ये मेरी वापस आने की टिकट है, तो आपका visa के चांसेज है काफ़ी सारे बढ़ जाते हैं। इसके बाद में ट्रैवल इंश्योरेंस, कोविड के बाद में दोस्तों, कोरोना के बाद में ट्रैवल इंश्योरेंस लगभग हर कंट्री ने मैंडेटरी कर दिया है। तो आप अगर पंद्रह दिन के लिए जा रहे हैं तो दो चार दिन फालतू का ही ट्रैवल इंश्योरेंस करवाइए ताकि आपको किसी तरह की दिक्कत ना आए और आपका visa जो है इजीली प्रोसेस हो जाए। इसके बाद में फैमिली डिटेल आपको दिखानी ज़रूरी है। ये दोस्तों आपकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रूव करती है। मान लो आप अकेले घर में हो और आपके एक बुजुर्ग माता पिता हैं, तो इसमें ये शो होता है कि आपके माता पिता हैं, आपके ऊपर डिपेंड है, आप घूमने जा रहे हो, आप वापस आ जाओगे, तब एम्बेसी जो है आपको visa देने के जो है पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। मदर फादर सिस्टर वो भी मैंने बताया, ये रीजन टू रिटर्न होता है कि आप वापस आएंगे और उनको आगे संभालेंगे। इसके बाद में ट्रैवल हिस्ट्री होती है दोस्तों, वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर आप बाहर घूमना चाहते हैं, अगर let's suppose आप किसी अच्छी कंट्री में जाना चाहते हैं, आपने कनाडा का visa लगाना है घूमने के लिए, या ऑस्ट्रेलिया का visa लगाना है, यूके का visa लगाना है, यूएसए का visa लगाना है, तो उसमें क्या होता है दोस्तों, आप डायरेक्ट ही वहीं जा रहे हो उसी कंट्री में, तो वो एम्बेसी जो है वो बोलती है कि आप हमें ये प्रूव करके दिखाओ कि आप घूमने वाले ही व्यक्ति हो, आप एक ट्रैवलर हो। तो किसी अदर कंट्री पे आप पहले घूमे होगे, चाहे वो छोटी कंट्री हो, काफ़ी सारे लोग ऐसे करते हैं, दुबई वगैरह, मलेशिया वगैरह, थाईलैंड वगैरह चले जाते हैं, तो इससे पता लगता है कि ये बंदा घूमने वाला है, पहले घूमा हुआ है दूसरी कंट्री में और अब हमारी कंट्री में आ रहा है, तो उसका जो है वहाँ पे थोड़ा सा इजी हो जाता है। इसके बाद में रिफ्यूजल मस्ट बी डिस्क्लोज, अगर आपने पहले किसी कंट्री में अप्लाई किया था और वो आपका रिफ्यूज हो गया था तो आपका वहाँ पे दोस्तों पूछते हैं उस फॉर्म में कि आपका पहले कभी रिफ्यूजल हुआ था या नहीं हुआ था, वो भी आपको दिखाना ज़रूरी है। Proof that you are genuine travel, कि मतलब आप सच में घूमने जा रहे हो, ये इसका प्रूफ करता है ट्रैवल हिस्ट्री। अगर नहीं है ट्रैवल हिस्ट्री तो आपको घबराना नहीं है दोस्तों, फिर भी आपका visa लग सकता है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन क्योंकि जो व्यक्ति पहली बार visa अप्लाई करेगा, नया नया पासपोर्ट है, उसकी ट्रैवल हिस्ट्री कहाँ से आएगी? तो ऐसा नहीं है कि आपकी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है तो आपका visa नहीं लगेगा, लेकिन ये थोड़ा सा आपका हेल्प कर देती है visa अप्रूवल के अंदर। इसके बाद में इनविटेशन या स्पॉन्सर लेटर ये होता है दोस्तों, अगर तो भी आपका जो चांसेस है थोड़े से बढ़ जाते हैं visa के अप्रूवल के, सक्सेस के। लेकिन मैं फिर से बताना चाहूँगा दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आपके पास इनविटेशन लेटर नहीं है तो आपका visa नहीं लगेगा, ये फिर भी आपका visa लग जाता है। बस इसका सिर्फ इतना सा रोल रहता है कि आपका बर्डन थोड़ा सा कम हो जाता है और जिस व्यक्ति ने इन्विटेशन या स्पॉन्सर आपको किया है वो जिम्मेदारी ले लेता है कि ये व्यक्ति मेरे से जानकार है, मेरे पास घूमने आ रहा है या मेरे पास रहेगा, ताकि आपको जो है उसका जो है वापसी आने का या उस व्यक्ति के ऊपर जो बर्डन है वो शिफ्ट हो जाती है। ये भी believe to officer to your visit, ये आपका जो घूमने का जो रीज़न है वो बताता है कि आप स्पेस उस व्यक्ति से मिलने जा रहे हो, वहाँ पे रुकोगे, तब आपको जो है होटल बुकिंग वगैरह और उस चीज़ों की खर्चों की ज़रूरत आपको नहीं पड़ती है। इसके अलावा भी कुछ मिसलेनियस छोटी छोटी चीज़ें आपको ध्यान में देनी है। अगर आप कोई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट आपके पास और है, किसी भी आईडी है, अगर आप किसी मान लो कंपनी के अंदर, किसी आपको पॉलिटिकल पार्टी, किसी ट्रस्ट के अंदर, कहीं पर भी किसी सोसाइटी में भी अगर आप वहाँ पे मेंबर सेक्रेटरी कुछ हैं, प्रेसिडेंट हैं, तो वो भी आपको वहाँ पे लगाना है ताकि उससे भी आपका ईजिली वो प्रूफ हो जाए कि ये बंदा यहाँ पे वेल सेटल है और ये वापस आएगा। इसके बाद में don't change your previous profile. कई बार क्या होता है, एजेंट भाई जो है हमारी Profile अपने हिसाब से बना करके visa लगा देते हैं, फिर हमें बाई चांस वो रिफ्यूज़ हो जाता है और अगले साल हम फिर visa लगाते हैं, तब हम कुछ और ही अपनी Profile बता देते हैं कि भाई मैं तो ये कर रहा हूँ। तो मतलब आपने जो पहले अपनी Profile बताई थी visa के टाइम, वही आपको बाद में बतानी है। आप अपनी Profile खुद बनाइए और किसी एजेंट की हेल्प ले सकते हैं। मैं ऐसे नहीं कर रहा कि एजेंट की हेल्प ना लीजिए, लेकिन जितने डॉक्यूमेंट हो सकते हैं आप जेन्युइन बनाइए, अपनी ही तरफ से बनाइए। आप जेन्युइन रहिए, लीगल रहिए, लॉयल रहिए, क्योंकि एम्बेसी है बहुत ज़्यादा विश्वास करती है डॉक्यूमेंट्स पर, तो उनका विश्वास टूटना नहीं चाहिए। अगर एक बार हमारा फ्रॉड पकड़ा जाता है तो एम्बेसी हमें पाँच साल तक, दस साल तक जो है वो हमें ब्लैक लिस्ट कर सकती है। और अगर वहाँ पे पहुँचने के बाद भी हमें लगता है कि हमने फ्रॉड किया था तो हमें वहाँ से डिपोर्ट किया जा सकता है। तो आपको हमेशा ही लॉयल रहना है, लीगल रहना है। आपका visa आएगा, क्यों नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा आपका visa.
तो आशा करता हूं दोस्तों मैंने काफ़ी सारी चीज़ें आपको बताई है जो आपको अपनी Profile के अंदर इंक्लूड करनी है। आपने visa लगाना है तो इन सभी चीज़ों का ध्यान में रखना है ताकि जो आपके visa के चांसेस हैं वो अप्रूवल के बढ़ जाएं और रिजेक्शन के घट हो जाएं और आपको visa मिल जाए। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों इसे लाइक करके हमारा हौसला बढ़ा दें और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए हमारा जो चैनल है वो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने चाहने वालों में भी इस ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं। Thank you so much दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।